Daily Current News में अभी की खबर है, Kerala के नाम परिवर्तन का प्रस्ताव पारित। हाल ही में Kerala विधानसभा ने सर्वसम्मति से एक प्रस्ताव पारित किया, जिसमें केंद्र से राज्य का नाम बदलकर Keralam करने का आग्रह किया गया। इस प्रस्ताव के तहत संविधान की पहली अनुसूची में Kerala का आधिकारिक नाम बदलकर Keralam करने की मांग की गई है। गौरतलब है कि इस प्रस्ताव का उद्देश्य राज्य के आधिकारिक नाम को Malayalam उच्चारण के साथ जोड़ना है। चलिए अब जानते हैं राज्य का नाम बदलने की प्रक्रिया के बारे में। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन और अनुच्छेद चार के तहत किसी राज्य का नाम बदलने का प्रावधान किया गया है। राज्य के नाम परिवर्तन की प्रक्रिया की शुरुआत विधानसभा से होती है। राज्य की विधानसभा में बहुमत से नाम परिवर्तन का प्रस्ताव पारित होना चाहिए। इसके बाद विधेयक राष्ट्रपति की सिफारिश पर संसद में पेश किया जा सकता है। इस विधेयक को कानून का रूप देने के लिए संसद से साधारण बहुमत से पारित होना आवश्यक है। जब विधेयक संसद में पारित हो जाता है तो दोबारा राष्ट्रपति के पास जाता है और राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के साथ ही नाम बदलने की अधिसूचना जारी कर दी जाती है। चलिए अब देखते हैं राज्यों के नाम परिवर्तन के प्रमुख उदाहरण। बता दें कि आजादी के बाद से लेकर अब तक ग्यारह राज्य व केंद्र शासित प्रदेशों ने राजनीतिक, सांस्कृतिक व सामाजिक कारणों से अपने नाम में परिवर्तन किया है। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को त्रावणकोर कोचीन Kerala बना। वर्ष उन्नीस सौ छियासठ में ईस्ट पंजाब पंजाब बना। चौदह जनवरी उन्नीस सौ उनहत्तर को मद्रास State तमिलनाडु बना। एक नवंबर उन्नीस सौ तिहत्तर को मैसूर State कर्नाटक बना। एक नवंबर उन्नीस सौ तिहत्तर को लक्षद्वीप मिनिकॉय और अमन दीवी लक्षद्वीप बने। एक अक्टूबर दो हज़ार छह को पौंडुचेरी पुडुचेरी बना। नवंबर दो हज़ार ग्यारह में उड़ीसा ओडिशा बना। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, राज्य का नाम बदलने का प्रावधान भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन और अनुच्छेद चार में है। दो, नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को मैसूर State का नाम बदलकर कर्नाटक किया गया था। तीन, वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में मद्रास का नाम परिवर्तित करके Kerala किया गया था। उपर्युक्त में से कितने कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।